तो दोस्तों वीडियो में हम लोग आगे बढ़े और मैं आपको लाइव लोन लेके दिखाऊं उसके पहले यहाँ पे आप एक प्रूफ देख सकते हैं। दोस्तों ये लोन हमको मिला है bajaj market ऐप की मदद से। आप भी दोस्तों घर बैठे bajaj market ऐप की मदद से पांच हजार रुपए से लेके पचास लाख रुपए तक का लोन ले सकते हैं। तो यहाँ से लोन लेने के लिए आपके पास पैन कार्ड, आधार कार्ड होना चाहिए। इसके साथ ही जो आपका सिबिल स्कोर रहेगा वो छह सौ प्लस होना चाहिए, तभी आपको लोन मिल पाएगा। अगर मैं यहाँ से लोन लेने के लिए टाइम ड्यूरेशन की बात करूँ तो कम से कम आपको छह महीने के लिए लोन मिलेगा और ज्यादा से ज्यादा आपको यहाँ पे बहत्तर महीने के लिए लोन मिल पाएगा। इस टाइम ड्यूरेशन के अंदर यहाँ पे आपको लोन पे करना होगा। अगर आप bajaj market के अंदर लोन अप्लाई करते हैं और अगर आपका लोन अप्रूव हो जाता है तो इनका जो रेट ऑफ इंटरेस्ट रहेगा वो नाइन परसेंट से स्टार्ट होगा, then ये तीस परसेंट तक जाएगा। ये डिपेंड करेगा आपका सिबिल स्कोर कैसा है, आपका प्रोफाइल का एज कितना है, कभी आपने फ्यूचर्स में कोई लोन लिया है तो टाइमली उसका रीपेमेंट्स किया है कि नहीं। ऐसे कई सारे मल्टी फैक्टर होते हैं जिनके बिहाफ पे डिसाइड होता है कि आपको कितना रेट ऑफ इंटरेस्ट ऑफर किया जाएगा और कितने टाइम के लिए आपको यहाँ पे लोन मिलेगा। यहाँ से लोन लेने के लिए आपका जो मंथली इनकम है कम से कम दस हजार रुपए होना चाहिए, तभी आपको यहाँ से लोन मिल पाएगा। तो दोस्तों bajaj market ऐप के अंदर लोन अप्लाई करने का लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, उसके ऊपर क्लिक करके आप इजीली लोन अप्लाई कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों वीडियो स्टार्ट करते हैं और देख लेते हैं आप bajaj market के अंदर लोन कैसे अप्लाई करेंगे और अगर आपका लोन अप्रूव होता है तो साथ के साथ उस पैसे को आप अपने बैंक अकाउंट के अंदर कैसे ट्रांसफर करेंगे।
तो bajaj market से लोन लेने के लिए आपको इनकी ऑफिशियल वेबसाइट पे आना होगा। ऑफिशियल वेबसाइट का लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। bajaj market एक अलग तरीके का एप्लीकेशन है, ये आपकी प्रोफाइल को आइडेंटिफाई करता है, then उसके बाद आपको बता देता है कि कहाँ से आपको लोन मिल सकता है और डायरेक्टली आप इनके प्लेटफॉर्म से इजीली लोन अप्लाई कर सकते हैं। तो लोन अप्लाई करने के लिए यहाँ पे देखिए गेट instant loan, आपको इसके ऊपर क्लिक करना होगा। जैसे ही आप क्लिक करेंगे आप इस पेज के ऊपर आ जाएंगे। यहाँ पे आपको अपनी बेसिक डिटेल्स भरनी होगी। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं हमने हमारी सभी बेसिक डिटेल्स भर दी है। डिटेल्स भरने के बाद गेट रिपोर्ट के ऊपर आपको क्लिक कर देना है। जैसे ही आप क्लिक करेंगे आपके नंबर पे एक ओटीपी आएगा, ओटीपी यहाँ पे भरेंगे, सबमिट के ऊपर क्लिक कर देंगे। जैसे ही आप अपना प्रोफाइल यहाँ पे सबमिट करेंगे तो यहाँ पे देखिए मल्टीपल कंपनियों के आपको लोन ऑप्शन मिल जाएंगे, जो भी आपकी प्रोफाइल के हिसाब से रहेंगे। तो जिस भी कंपनी के अंदर आपकी प्रोफाइल आपको सही लगे आप उसके ऊपर अप्लाई करेंगे। तो यहाँ पे देखिए हम फेडरल के ऊपर क्लिक करेंगे तो गेट नाउ के ऊपर क्लिक करेंगे। जैसे ही आप गेट नाउ के ऊपर क्लिक करेंगे यहाँ पे अपना प्रोफेशन बताएंगे, आप क्या काम करते हैं। यहाँ पे आपका मोबाइल नंबर रहेगा, यहाँ पे डेट ऑफ बर्थ रहेगा, यहाँ पे आपका फुल नेम रहेगा। तो यहाँ पे आपका सभी डिटेल शो करेगा। यहाँ पे आपको एक चेकबॉक्स लगाना है, then page को स्क्रॉल करना है, then जितने भी चेकबॉक्स दिख रहे हैं सभी पे आपको यहाँ पे चेकबॉक्स लगा देना है। प्रोसीड के ऊपर क्लिक करेंगे। जैसे ही आप प्रोसीड के ऊपर क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपको बताना होगा कितने लोन अमाउंट की नीड है। जितना आपको लोन अमाउंट चाहिए वो यहाँ पे भरेंगे। तो ऑलमोस्ट हमें सत्तर हजार रुपए की लोन की नीड है। लोन अमाउंट चुनने के बाद आपका पिन नंबर आ जाएगा, आपका ना, पूरा नाम आ जाएगा जो भी पैन कार्ड के ऊपर रहेगा। यहाँ पे आपको अपनी मंथली इनकम भर देना है, कितना आपका मंथली इनकम है। इनकम भरने के बाद यहाँ पे आपको पेज को नीचे स्क्रॉल करना है। यहाँ पे आपको बताना होगा जिस कंपनी में आप काम करते हैं वो पब्लिक लिमिटेड है, प्राइवेट लिमिटेड है, यूनिवर्सिटी है, स्कूल है, जो भी आपकी कंपनी रहेगी आप उसको चूज करेंगे। यहाँ पे एम्प्लॉयर कंपनी का नाम भरेंगे, यहाँ पे अपना ईमेल आईडी भरेंगे।
सभी डिटेल्स भरने के बाद अगेन आप यहाँ पे सबमिट के ऊपर क्लिक करेंगे। जैसे आप सबमिट करेंगे ये आपकी प्रोफाइल चेक करेगा, then आपके लिए जो भी लोन ऑफर रहेगा वो यहाँ पे आपको ये शो कर देगा। तो ऑलमोस्ट अभी आप देख सकते हैं हमें एक कंपनी आ चुका है फेडरल personal loan. इसके साथ ही यहाँ पे अगर आप देखेंगे तो फिनाबिल टर्म लोन आ चुका है। इसके साथ ही अगर आप देखेंगे तो एल एन टी फाइनेंस आ चुका है। इसके साथ ही पे सेंस हमें आ चुका है, इनक्रीड एप्लीकेशन आ चुका है, किस्त ऐप आ चुका है, कोटक आ चुका है, मुथूट यहाँ पे आ चुका है हमें। तो जिस भी कंपनी में आप लोन अप्लाई करना चाह रहे हैं उस कंपनी के अंदर आप कर दीजिएगा। अभी दोस्तों मैं आपको एक रिकमेंडेशन करना चाहूंगा। यहाँ पे देखिए काफी सारी कंपनी आपके प्रोफाइल के हिसाब से शो कर देगी, बट यहाँ पे एक चीज आपको ध्यान रखना है कि आपको उसी कंपनी के अंदर लोन अप्लाई करना है जिसके अंदर आपका पहले से रिलेशन हो, ठीक है। ऑलमोस्ट इस चीज को आप अच्छे से समझ रहे होंगे। जैसे कि आपने उस कंपनी से पहले कोई प्रोडक्ट फाइनेंस कराया हो, उसका ईएमआई आपके साथ चल रहा हो, या उस कंपनी के अंदर आपका बैंक अकाउंट हो, ये काफी सारी चीजें मैटर करती है। अगर आप उस कंपनी के साथ जाएंगे तो आपके हायर चांसेस रहेंगे कि आपको इजिली यहाँ पे लोन मिल जाए। तो ऑलमोस्ट मुझे लगता है आपको चीजें अच्छे समझ आ गई होगी। तो जिस भी कंपनी के अंदर आपका रिलेशन अच्छा रहेगा, ऑलमोस्ट हमारा लोन अमाउंट काफी ज्यादा है, बट जरूरी नहीं यहाँ पे यही लोन अमाउंट मिलेगा, कुछ ना कुछ यहाँ पे जरूर मिल जाएगा क्योंकि हमें सत्तर हजार रुपए की नीड है। तो जिस भी कंपनी के साथ आपको लगता है कि आप कंफर्टेबल है वो यहाँ से आप चूज कर लेंगे। Then जो मैंने आपको बेसिक चीजें बताई आपको उसको जो है फॉलो करना है। तो यहाँ पे देखिए किस्त कंपनी करके, तो हम इसी के साथ जाएंगे। तो गो it now के ऊपर आप क्लिक करेंगे, अगेन ये रिफ्रेश होगा। Then यहाँ पे आपको कुछ इस तरीके का मैसेज आ जाएगा, आपको यहाँ पे ओके के ऊपर क्लिक कर देना है। जैसे ही आप ओके के ऊपर क्लिक करेंगे यहाँ पे आपको गूगल प्ले स्टोर के ऊपर रिडायरेक्ट करेगा, यहाँ पे आपको किस्त ऐप को डाउनलोड कर देगा। जैसे ही आपके मोबाइल के अंदर ही ऐप डाउनलोड हो जाए तो आप इसको ओपन करेंगे। जैसे ही आप ऐप को ओपन करेंगे आपके सामने कुछ इस तरीके का इंटरफेस ओपन होगा। यहाँ पे देखिए आपको अपना मोबाइल नंबर भर देना है। मोबाइल नंबर भरने के बाद आप यहाँ पे कंटिन्यू के ऊपर क्लिक करेंगे। जैसे ही आप मोबाइल नंबर भरेंगे आपके नंबर पे एक ओटीपी आएगा, ओटीपी भरेंगे, अगेन कंटिन्यू के ऊपर क्लिक कर देंगे। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं हमने ओटीपी भर दिया। यहाँ पे जैसे हमने कंटिन्यू करा ये वेरीफाई करेगा, आपको यहाँ पे कुछ सेकंड वेट करना है। जैसे ही आप कुछ सेकंड वेट करेंगे आपके सामने कुछ इस तरीके का इंटरफेस ओपन होगा। यहाँ पे अपना फर्स्ट नेम भरेंगे, यहाँ पे लास्ट नेम भरेंगे, अपना डेट ऑफ बर्थ भरेंगे, ईमेल आईडी भरेंगे। तो यहाँ पे हमने हमारी सभी बेसिक डिटेल्स भर दी है। डिटेल्स भरने के बाद आप सबमिट के ऊपर क्लिक करेंगे। जैसे ही आप सबमिट के ऊपर क्लिक करेंगे आपके सामने कुछ इस तरीके का इंटरफेस ओपन होगा। यहाँ पे देखिए इंस्टा कैश इनका लोन आता है। यहाँ पे हमें दो लाख रुपए तक का लोन मिल सकता है। चौबीस महीने इसका टाइम रहेगा और जो इनका रेट ऑफ इंटरेस्ट रहेगा लोअर से लोअर वो अठारह परसेंट रहने वाला है। अगर आप लोन लेना चाहते हैं तो अप्लाई के ऊपर क्लिक करेंगे। जैसे आप अप्लाई के ऊपर क्लिक करेंगे ये आपकी प्रोफाइल वेरीफाई करेगा, then आपके सामने कुछ इस तरीके का इंटरफेस ओपन हो जाएगा। यहाँ पे देखिए जो आपका लोन रहेगा वो पूरा डिजिटल रहेगा, इंस्टेंट डिसबर्समेंट होगा, कोई भी हिडन चार्जेस नहीं रहेंगे, सिर्फ आपको यहाँ पे केवाईसी करनी होगी। तो नीचे एक ऑप्शन है लेट स्टार्टेड, आप इसके ऊपर क्लिक करेंगे। जैसे ही आप क्लिक करेंगे आपके सामने कुछ इस तरीके का इंटरफेस ओपन होगा। यहाँ पे अपना पिन नंबर भरेंगे, कंटिन्यू के ऊपर क्लिक कर देंगे। जैसे आप कंटिन्यू के ऊपर क्लिक करेंगे तो यहाँ पे जो भी आपके पैन कार्ड के ऊपर आपका फर्स्ट नेम लास्ट नेम रहेगा वो भरेंगे, चेक बॉक्स लगाएंगे, प्रोसीड के ऊपर क्लिक कर देंगे। जैसे ही आप प्रोसीड के ऊपर क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपको अपना जेंडर बताना होगा, अगर मेल है तो मेल, फीमेल है तो फीमेल। यहाँ पे अपना मैरिटल स्टेटस बताएंगे, मैरिड या अनमेरिड। यहाँ पे अपने फादर का नाम भरेंगे। यहाँ पे आपको बताना होगा आप लोन क्यों लेना चाह रहे हैं, कितने लोन अमाउंट की आपको नीड है। तो अगेन हम यहाँ पे सेवेंटी थाउजेंड करेंगे। सारी डिटेल्स भरने के बाद अगेन यहाँ पे आप प्रोसीड के ऊपर क्लिक करेंगे। आपको यहाँ पे कुछ सेकेंड वेट करना होगा, ये फिर से प्रोसेस करेगा। जैसे ही आपका यहाँ पे प्रोसीड होगा, यहाँ पे आपको अपना एड्रेस भरना होगा, तो वो एड्रेस यहाँ पे भरेंगे। यहाँ पे एक ऑप्शन आ जाएगा प्रोसीड, आप प्रोसीड के ऊपर क्लिक करेंगे। जैसे ही आप प्रोसीड के ऊपर क्लिक करेंगे आपसे ये पूछेगा आप एक सैलरी पर्सन से या सेल्फ एम्प्लॉय से, तो जो भी आपका प्रोफाइल रहेगा आप उसके ऊपर क्लिक करेंगे। जैसे ही आप क्लिक करेंगे यहाँ पे आपको अपना प्रोफेशन भरना होगा, कितना मंथली इनकम है, सैलरी मोड क्या है, आपका जो फैमिली इनकम रहेगा वो तीन लाख से ज्यादा होना चाहिए, सिलेक्ट अर्निंग मेंबर, सभी डिटेल्स भरने के बाद यहाँ पे चेक बॉक्स लगाएंगे, प्रोसीड के ऊपर क्लिक करेंगे। जैसे ही आप प्रोसीड के ऊपर क्लिक करेंगे यहाँ पे अभी आपको पेज को स्किप या रिफ्रेश नहीं करना है, आपके लिए जो भी लोन ऑफर रहेगा वो यहाँ पे शो कर दिया जाएगा। तो अभी आप देख सकते हैं हमारे लिए लोन का ऑफर आ चुका है। तो ज्यादा से ज्यादा हम यहाँ पे पिचहत्तर हजार रुपए का लोन ले सकते हैं और कम से कम हम यहाँ पे तीस हजार रुपए का लोन ले सकते हैं। अगर यहाँ पे टाइम ड्यूरेशन की बात करें तो हमें छह महीने का टाइम ड्यूरेशन मिला है, तो छह महीने के अंदर हमको इस लोन को पे करना होगा। तो अगर छह महीने के लिए हम लोग इस लोन अमाउंट को लेते हैं तो हमारा जो ई एम आई आएगा वो तेरह हजार आठ सौ पैंतालीस रुपये आएगा। यहाँ पे क्लिक करके आप लोन की डिटेल्स भी देख सकते हैं। जैसे आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपका ई एम आई रहेगा, यहाँ पे आपका रेट ऑफ इंटरेस्ट रहेगा, तो इनका रेट ऑफ इंटरेस्ट काफी ज्यादा है। देन यहाँ पे जो टाइम ड्यूरेशन है वो यहाँ पे शो कर रहा है। यहाँ पे आपको डिसबर्समेंट की डिटेल दिखाएगा, तो आप इसके ऊपर क्लिक करेंगे तो यहाँ पे देखिए अगर आप पिचहत्तर हजार रुपए का लोन लेंगे तो आपका जो प्रोसेसिंग फी रहेगा वो पांच हजार तीन सौ दस रुपए रहेगा और जो आपके बैंक अकाउंट के अंदर आएगा उनसत्तर हजार छह सौ नब्बे रुपए आएगा। तो अगर आप इस लोन को लेना चाह रहे हैं, यहाँ पे देखिए एक ऑप्शन है प्रोसीड विद, जो भी आपका लोन अमाउंट रहेगा आपको इसके ऊपर क्लिक कर देना है। जैसे आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पे देखिए आपको कुछ इस तरीके का इंटरफेस शो करेगा। तो अगर आप आगे बढ़ना चाहते हैं तो यहाँ पे देखिए प्रोसीड का ऑप्शन है, आपको प्रोसीड के ऊपर क्लिक करना है। जैसे आप प्रोसीड के ऊपर क्लिक करेंगे ये आपकी एलिजिबिलिटी यहाँ पे चेक करेगा। आपको यहाँ पे देखिए कुछ टाइम चल रहा है, इतने टाइम तक यहाँ पे वेट करना है। जो भी आपके लिए बेस्ट लेंडर रहेगा ये यहाँ पे आपके लिए फाइंड कर देंगे। तो आप यहाँ पे कुछ सेकंड वेट करेंगे। जैसे ही आप कुछ सेकंड वेट करेंगे तो यहाँ पे देखिए जो हमने लोन अप्लाई किया था वो तीस हजार रुपए किया था, जो हमारे बैंक अकाउंट के अंदर आएगा वो सत्ताईस हजार आठ सौ छिहत्तर रुपए आएगा। इसका जो रेट ऑफ इंटरेस्ट रहेगा वो छत्तीस परसेंट रहने वाला है। जो हमारा टोटल रीपेमेंट अमाउंट रहेगा वो तीन हजार तीन सौ चौबीस रुपए रहेगा। हमारा जो मंथली ई एम आई रहेगा वो पांच हजार पांच सौ अड़तीस रुपए रहेगा। इसके टाइम ड्यूरेशन की बात करें तो छह महीने टाइम ड्यूरेशन यहाँ पे रहने वाला है। यहाँ पे आप और कुछ डिटेल देख सकते हैं, जैसे कि यहाँ पे आप अपना रीपेमेंट शेड्यूल देख सकते हैं। नीचे आप देख सकते हैं जो आपका लेंडिंग पार्टनर रहेगा उसका यहाँ पे डिटेल्स आएगा। तो अगर आपको ये सारी चीजें सही लगती है और इस रेट ऑफ इंटरेस्ट के हिसाब से आप सफिशिएंट है या आप कंफर्ट है तो यहाँ पे देखिए आपको अपना बैंक अकाउंट यहाँ पे ऐड कर देना है। तो ऐड बैंक अकाउंट के ऊपर आपको क्लिक करना है। जैसे ही आप क्लिक करेंगे मेरा जो बैंक अकाउंट है उसकी डिटेल्स मैंने यहाँ पे पहले से ऐड करके रखी है। अगर आप फर्स्ट टाइम यहाँ पे अप्लाई करेंगे तो आपको नए तरीके से अपनी बैंक अकाउंट डिटेल्स यहाँ पे ऐड करनी होगी। तो ऐड न्यू बैंक अकाउंट के ऊपर आपको क्लिक कर देना है। यहाँ पे आप अपनी बैंक का आईएफएससी कोड भरेंगे, यहाँ पे आप अकाउंट नंबर भरेंगे, अकाउंट नंबर कंफर्म करेंगे, जिस भी नाम से अकाउंट रहेगा वो अकाउंट भरेंगे। यहाँ पे अकाउंट के चार टाइप दिए गए, सेविंग, करंट, अदर और ओवरड्राफ्ट, जो भी रहेगा आप उसको चुन लेंगे। प्रोसीड के ऊपर क्लिक करेंगे, आपके बैंक अकाउंट के अंदर ये एक रुपया ट्रांसफर करेंगे, वेरीफाई करेंगे, then with in ten minutes के अंदर पैसा आपके बैंक अकाउंट के अंदर ट्रांसफर कर दिया जाएगा। तो दोस्तों अभी हमको इस लोन की नीड नहीं है। अभी इस लोन को लेने के लिए हमें सिर्फ हमारा बैंक अकाउंट यहाँ पे ऐड करना है। Then जैसे ही हम हमारा बैंक अकाउंट यहाँ पे ऐड कर देंगे तो 10 मिनट के अंदर पैसा हमारे बैंक अकाउंट के अंदर ट्रांसफर कर दिया जाएगा। तो अगर आपको लोन की नीड हो तो ही आपको यहाँ पे अपनी डिटेल्स भरनी है। अगर आप बैंक डिटेल्स यहाँ पे ऐड कर देंगे then आप यहाँ पे पेमेंट वेरीफाई कर देंगे तो उसके बाद ये पैसा आपके बैंक अकाउंट के अंदर ट्रांसफर कर दिया जाएगा। Then आपको जो भी इनका इंटरेस्ट वगैरह रहेगा, आप चाहे एक दिन में लोन को बंद करें या छह महीने में, आपको सारा का सारा यहाँ पे पे करना होगा। अगर आप ऐसा नहीं करेंगे तो जो आपका सिविल स्कोर रहेगा वो भी यहाँ पे खराब हो सकता है। तो दोस्तों इस तरीके से बिना इनकम प्रूफ के आप इजीली यहाँ से लोन ले सकते हैं। अगर यहाँ पे आप पहले टाइम में लोन अप्लाई करेंगे तो यहाँ पे आपको कम से कम लोन मिलेगा, बट आप उसको टाइमली पे कर देंगे तो आपको ज़्यादा लोन अमाउंट भी मिल जाएगा और आपको यहाँ पे टाइम ड्यूरेशन भी ज़्यादा मिल जाएगा। बट इस एप्लीकेशन का एक ही नेगेटिव पॉइंट है, इस एप्लीकेशन का रेट ऑफ इंटरेस्ट थोड़ा सा ज़्यादा रहता है। तो अगर आपको पैसे की अर्जेंट जरूरत है तो ही आपको यहाँ से लोन अप्लाई करना है, then तो ही आपको यहाँ से लोन लेना है। तो दोस्तों इसका लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, उसके ऊपर क्लिक करके आप इजीली लोन अप्लाई कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों मिलते हैं और किसी नई वीडियो में नई जानकारी के साथ। चलिए धन्यवाद।